बात करेंगे पाकिस्तान और न्यूजीलैंड के बीच में होने वाले तीसरे टी ट्वेंटी मैच के बारे में। तो ये सारे मैचेज न्यूजीलैंड में हो रहे हैं। पाँच टी ट्वेंटी मैच की सीरीज है, दो जीरो से न्यूजीलैंड की टीम आगे चल रही है। आपने हमारी विनिंग नहीं देखी थी, दोनों ही टी ट्वेंटी में हमने काफ़ी अच्छी विनिंग की थी। अब यहाँ पे इस मैच की बात करें, होने वाला है ड्यूनेडिन में, यूनिवर्सिटी ओवल में, जहाँ की पिच बैटिंग पिच मानी जाती है। ये यहाँ पे ये रॉन्ग लिखा है, दो मैच यहाँ पे हुए हैं, एक लो स्कोरिंग गया है, एक हाई स्कोरिंग गया है। ज़्यादातर यहाँ पे हाई स्कोरिंग गेम्स ही होते हैं। जो दो लास्ट के मैच हुए हैं आप देख सकते हो, दो सौ उन्नीस बनाया न्यूजीलैंड ने, ऑस्ट्रेलिया ने दो सौ पंद्रह बना लिया। दोनों इनिंग में अच्छी बैटिंग हुई, पेसर स्पिनर। एक सौ इकतालीस श्रीलंका ने बनाया, न्यूजीलैंड ने नौ विकेट से मैच को जीत लिया, मात्र चौदह ओवर चार बॉल में चेस कर लिया। पेसर्स को ज़्यादा विकेट्स मिले। डोमेस्टिक यहाँ पे तेईस मैच खेले गए, एक सौ अड़सठ का एवरेज है। बैटिंग सेकंड को ज़्यादा एडवांटेज है, सत्रह मैच बैटिंग सेकंड ने विन किए, बहुत बड़ी बात है। और यहाँ पे पाँच बार एक सौ नब्बे प्लस छः बार एक सौ पचास के नीचे, बाकी यहाँ ये है। आगे चलते हैं, पेसर स्पिनर दोनों को मदद मिलती है, रन अच्छे बनते हैं दोनों इनिंग में, जैसे आप यहाँ देख सकते हो। वन एटी एट का टारगेट चेस हो गया, वन सिक्सटी सेवन का टारगेट चेस हो गया, दो सौ उन्नीस के जवाब में दो सौ पंद्रह बन गया। यहाँ पे पेसर्स को, पेसर्स को, स्पिनर को भी, पेसर स्पिनर दोनों को। अब यहाँ पे इस वेन्यू पे रिकॉर्ड वगैरह देखने की ज़रूरत नहीं है, आगे चलते हैं। आप इसका स्क्रीनशॉट लेकर के देख लेना, ठीक है। आगे चलते हैं। अब यहाँ पे हेड टू हेड मैच देखते हैं, जो लास्ट मैच हुआ था दोनों के बीच में। एक सौ चौरानवे बनाया न्यूजीलैंड ने, पाकिस्तान एक सौ तिहत्तर बना पाई। फिन एलन हमारी टीम में थे, आपको याद होगा, हमने क्लीन स्वीप किया था। प्लस फ़खर जमान भी हमारे टीम में थे, इन दोनों को बहुत कम लोगों ने लिया था। इसके अलावा एडम मिल्ने, बेन सियर्स, इस सोडी टीम सऊदी ने विकेट लिया, हरीस रऊफ, शाहीन शाह अफरीदी ने विकेट लिया। यहाँ पे दो सौ छब्बीस बनाया न्यूजीलैंड ने, पाकिस्तान को एक सौ अस्सी पे ऑल आउट कर दिया। Kane Williamson, Daryl Mitchell, Tim Southee, Adam Milne, Ben Sears, यहाँ पे बाबर आजम, शाहीन शाह अफरीदी, हरीस रऊफ और अब्बास अफरीदी। हरीस रऊफ, शाहीन शाह अफरीदी, बाबर आजम कॉमन प्लेयर है, जिन्होंने दोनों मैच में अच्छा परफॉर्मेंस किया। बॉलिंग सेक्शन की बात करें तो आपको एडम मिलने दिखेंगे, यहाँ दो विकेट, यहाँ चार विकेट। टीम सऊदी दिखेंगे, यहाँ चार विकेट, यहाँ दो विकेट। ये दोनों कॉमन प्लेयर हैं। आगे चलते हैं, प्लेइंग इलेवन देख लेते हैं। फिन एलन अच्छी फॉर्म में, इंपॉर्टेंट रहेंगे बैटिंग फर्स्ट में और सेकंड में भी इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, बहुत अच्छी फॉर्म में है। इसके अलावा डेवन कॉनवे अभी तक फ्लॉप जा रहे हैं, अच्छा कर सकते हैं, बैटिंग पिच है उसको देखते हुए। इसके बाद यहाँ पर टिम सेफर्ट है, टिम सेफर्ट बहुत अच्छी फॉर्म में है, अच्छा कर सकते हैं, लास्ट मैच में फ्लॉप रहे थे। तो इनका ये जो टॉप थ्री है ये इंपॉर्टेंट रहेगा। प्लस यहाँ पे डेरी मिचेल ने यहाँ पे अच्छा किया था, लास्ट मैच में फ्लॉप रहे थे, इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। ग्लैन फिलिप्स हैं, ग्लैन फिलिप्स उतना अच्छा परफॉर्मेंस नहीं कर पा रहे हैं, चैपमैन की भी बैटिंग काफ़ी नीचे आ रही है। सेंचनर इंपॉर्टेंट है, बॉलर इनके सारे इंपॉर्टेंट हैं। सेंचनर, एडम मिलने, टिम साउदी लगातार अच्छा परफॉर्मेंस कर रहे हैं। साउदी सोडी ने लास्ट मैच में दो विकेट लिया था, तो आप चाहो तो इनको ले भी सकते हो, नहीं भी उतने कंसिस्टेंट नहीं है। सीयर्स ने दोनों ही मैच में दो दो विकेट लिया था, तो इंपॉर्टेंट हो सकते हैं आपके लिए। बेंच पे कुछ प्लेयर हैं। केन विलियमसन यहाँ पे अवेलेबल नहीं है। अभी यहाँ पे सैम अयूब लगातार फ्लॉप हो रहे हैं, यहाँ सत्ताईस बनाए थे, रन आउट हो गए थे। मोहम्मद रिजवान यहाँ से मस्ट पिक हैं, बाबर आजम मस्ट पिक हैं।
जब फ़खर जमान को आप ट्राई कर सकते हो, बट फिलहाल यहाँ पे इफ्तिकार और फ़खर में से किसी एक को ले सकते हो। इसके अलावा शाहीन शाह अफरीदी मस्ट पिक हैं, हारिस रऊफ मस्ट पिक हैं। इसके अलावा आमिर जमाल दोनों ही मैच में फ्लॉप रहे हैं, बट प्लेयर अच्छे हैं, डोमेस्टिक लेवल पे अच्छा किया है इन्होंने। उसामा मीर भी कई बार विकेट्स ले जाते हैं, बट इनको नहीं लेना है। मोहम्मद वसीम जूनियर भी हेड डेथ ओवर में करते हैं। इस मैच को पाकिस्तान के लिए जीतना ज़रूरी है, अदरवाइज सीरीज हार जाएगी। तो इसमें इनके बॉलर्स चल सकते हैं। इनके जो मेन बॉलर है हारिस रऊफ, शाहीन शाह अफरीदी हैं, इन्हीं दोनों को ज़्यादातर विकेट्स मिलते हैं। बेंच पे कुछ और प्लेयर हैं, उनका रिकॉर्ड आपके सामने है। अब बात करते हैं Dream11 Team की। तो यहाँ पे कॉनवे को भी लिया जा सकता है, एक प्लेयर लेना है तो आप इनको ले सकते हो, बैटिंग पिच है तो इनको विकेट्स मिल सकते हैं। मोहम्मद रिजवान को मैंने लिया है। टिम सेफर्ट यहाँ पे बहुत अच्छा ऑप्शन हो सकते हैं, मात्र एक परसेंट का सिलेक्शन है, बट यहाँ पे अच्छी बैटिंग कर सकते हैं। बाबर आजम, फिन एलन, फ़खर जमान तीनों अच्छी फॉर्म में हैं। ग्लैन फिलिप्स को यहाँ पे ट्राई कर सकते हो और सईम अयूब ओपनिंग करने आते हैं, ये भी अच्छा कर सकते हैं। सेंचनर, डैरी मिचेल दोनों इंपॉर्टेंट हैं, इफ्तिकार अहमद इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। ए जमाल भी अच्छा कर सकते हैं बट बॉलिंग से। Shaheen Shah Afridi, Tim Southee, Adam Milne, Haris Rauf, इन चारों मेन बॉलर्स को मैंने ले लिया है। यहाँ पे अगर मैं बात करूँ, मैं बैट्समैन को ज़्यादा लेना चाहता हूँ क्योंकि बैटिंग पिच है, उसको देखते हुए कॉनवे के साथ मैं जा रहा हूँ यहाँ पे। सीवीसी की अगर मैं बात करूँ तो कैप्टन आपको यहाँ पे जो बनाना है, जो कंटिन्यू कंसिस्टेंट परफॉर्मेंस कर रहे हैं, एक तो टिम साउदी कर रहे हैं, लगातार विकेट्स ले रहे हैं, लेकिन अब यहाँ पे बैटिंग पिच है और इसके पहले जो मैचेज हुए वो भी बैटिंग पिच ही थी, ठीक है। तो सेकंड बॉलिंग में इन्होंने अच्छा परफॉर्मेंस किया क्योंकि दोनों ही मैच में न्यूजीलैंड की पहले बैटिंग आई थी। तो सेम वही होता है, तो आप टिम साउदी का सीवीसी बना सकते हो। अदरवाइज़ यहाँ पे रिस्क आप ले सकते हो इनको वाइस कैप्टन बनाने का, दोनों मैच में अच्छा किया। वैसे देखा जाए तो बाबर आजम दोनों मैच में अच्छा करके आ रहे हैं, ये इनको बनाया जा सकता है। डैरी मिचेल बड़े प्लेयर हैं, बैटिंग बॉलिंग बॉलिंग भी कर सकते हैं और मिचेल सेंटनर भी विकेट ले सकते हैं इस पिच पे। और अगर आपको जाना है तो ये दोनों विकेट कीपिंग करेंगे, इनको भी सीवीसी बना सकते हो, दोनों ही बड़े प्लेयर हैं, अच्छे प्लेयर हैं। तो अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आएगा लाइक करिएगा। आपका होस्ट इंदु संकुरी साइनिंग आउट, बाय बाय।